आज Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
देखिए क्वेश्चन हमें दिया हुआ है कि एक धातु का गोला 10 मिनट में बैसठ डिग्री सेल्सियस से 50 डिग्री सेल्सियस तक तथा अगले 10 मिनट में बयालीस डिग्री सेल्सियस तक ठंडा हो पाता है। इस तरह उसके बाद अगले 10 मिनट पश्चात इसके ताप की गणना हमें न्यूटन के शीतलन के नियम के अनुसार करनी होगी कि उसका मान कितना होगा। सबसे पहले हम देख लेते हैं हमें दिया क्या क्या है। सबसे पहले तो हमारे पास एक गोला है। गोले के लिए अगर उसके प्रारंभिक तापमान को हम देखें T1 के रूप में प्रस्तुत हमने कर रखा तो ये कितना है? बासठ डिग्री सेल्सियस। ये परिवर्तित होता है T2 ताप में, कितना T2 ताप है? 50 डिग्री सेल्सियस। कब और कितने समय में? ये यहाँ पर समय लेता है तो उसे हम स्मॉल टी वन के रूप में प्रस्तुत करेंगे, वो यहाँ पर है 10 मिनट के रूप में। तो उस तापमान को हम लेके चलें तो T2 का मान यहाँ पर अगर बनता है 50 डिग्री सेल्सियस पर, तो 50 डिग्री सेल्सियस से फिर वो और ठंडा होता है कितने में? 42 डिग्री सेल्सियस में। फिर उसे इतने ही समय लगते हैं उसे ठंडा होने में, ठीक है। तो उतना समय अगर यहाँ पर हम देखें और उसे T2 से फिर से अगर हमने व्यक्त कर रखा तो ये हमारे लिए फिर से क्या होगा? ये हमारे लिए होगा 10 मिनट, ठीक है। तो अगले 10 मिनट के पश्चात ताप की गणना हमें करनी है। तो अगर अगले 10 मिनट के लिए क्या होगा, तापमान फिर से T3 ही रहता है प्रारंभिक रूप से, वो कितना रहेगा? 42 डिग्री सेल्सियस रहेगा। T4 का मान हमें निकालना होगा अगले 10 मिनट के बाद के लिए। तो खालिस्तान डिग्री सेल्सियस अगर होगा और यहाँ पर अगर हम फिर से देखें तो ये मान हमारे लिए कितना, ये जो परिवर्तन होगा T3 के रूप में, ये अभी भी हमारे लिए 10 मिनट है, ठीक है। तो इसके लिए हमें क्या करना होगा, न्यूटन के शीतलन नियम का उपयोग करना होगा। देखिए अगर शीतल, न्यूटन के शीतलन के नियम का उपयोग करें तो शीतलन के नियम के अनुसार किसी वस्तु के ठंडे होने की दर, अगर हमने एक तापमान ले रखा, पहले को ही हम समझा दें तो T1 से T2 जो यहाँ पर अभी समय जो लगता है, ठीक है, ये हमने कह दिया ठंडे होने की दर को। ठंडे होने की दर समानुपाती होती है किसके, ये पदार्थ के औसत तापमान T1 धन अगर हमने T2 रखा और बटे दो करा, तो औसत तापमान और वातावरण के तापमान में अंतर के समानुपाती होता है। ये होता है न्यूटन का शीतलन नियम। और न्यूटन के शीतलन के नियम के अनुसार हम सारे पदों को, ये सूत्र हमारे पास क्या बनेगा, ये बनेगा T1 ऋण T2 के रूप में, बटे हम करते हैं तो स्मॉल टी यहाँ पर मान होगा, ये होगा एक नियतांक के के रूप में, के एक नियतांक यहाँ पर होगा और यह हमारे पास मान बनता है T1 धन T2 बटे दो के रूप में, ऋण यहाँ पर हम रखें तो टी नॉट होगा। तो ये हमारे पास न्यूटन के शीतलन का नियम। और पहली स्थिति के लिए अगर हम देखें, पहली स्थिति है, दूसरी स्थिति है, तो दोनों के लिए हम इसमें आ, सूत्र को रखते जाएंगे, ठीक है। तो T1 ऋण T2 का मान अगर हम यहाँ पर देखें तो बैसठ ऋण यहाँ पर बनता है पचास बटे समय कितना लगा दस मिनट। और यहाँ पर अगर हम के के मान को देखें तो के हमें पता तो नहीं है, लेकिन अगर हम T1 T2 के मान यहाँ पर रखें तो यहाँ पर हमने रखा पैंसठ धन यहाँ पर पचास बटे यहाँ पर हम देखते हैं तो दो ऋण यहाँ पर बनेगा टी नॉट. टी नॉट क्या है, वातावरण का तापमान है, ये हमें नहीं पता है, लेकिन अगर हम इसे आगे हल करें तो इसे हल करने के बाद यहाँ पर बनता है बारह बटे दस के रूप में। तो अगर हमने इसे लिखा बारह बटे दस के रूप में और यहाँ पर मान बनता है के का, और इसे अगर हमने हल करा तो ये हमारे पास बनता है छप्पन यहाँ पर और ये टी नॉट के रूप में, ठीक है। तो अभी फिलहाल इसे ले लेते हैं हम समीकरण दो के रूप में, और आगे भी ऐसे ही अगर दूसरा हमें दिया हुआ है तो दूसरे को भी ऐसे हल करेंगे हम। तो दूसरे के लिए 50 से 42 है, तो हम इसे क्या लिखा क्या लिख सकते हैं, तो ये हमारे पास बनता है 50 ऋण 42, इसके लिए भी 10 मिनट लगता है तो 10 हमने ले लिया। और इस तरह से अगर हम मान को देखें तो के यहाँ पर होगा और यहाँ पर फिर बनता है 50 धन बयालीस बटे कितने दो में ऋण टी नॉट के रूप में इसका मान मिला। तो इस तरह से अगर हमने हल करा इसके मान को भी, तो ये हमारे पास भी कितना बन रहा है, ये हमारे पास आता है आठ बटे दस के रूप में, और बराबर हम करें तो के और पचास धन बयालीस बटे दो अगर हमने हल किया तो ये हमारे लिए बनता है छियालीस ऋण टी नॉट के रूप में। अब ये भी हमें मिला और इसे भी हम फिलहाल ले लेते हैं समीकरण तीन के रूप में। तो यहाँ पर हमारे पास समीकरण दो और समीकरण तीन यहाँ पर मिल गए। अब दोनों को हम, ताकि हम यहाँ पर के और टी नॉट का मान निकाल सकें, दोनों को अगर हमने हल करना है तो समीकरण यहाँ पर लिख लेते हैं समीकरण दो एवं तीन से। अब यहाँ पर इसे क्या लिखा जाएगा, हम अगर इसे हल करें तो यहाँ पर बनता है बारह बटे दस के रूप में, और अगर हमने उसे भाग करा तो यहाँ पर सीधे सीधे हम लिख देते हैं आठ बटे यहाँ पर बनता है दस, ठीक है। अब यहाँ पर के का मान तो हट जाएगा यहाँ पर, तो छप्पन बटे छप्पन ऋण टी नॉट के रूप में लिखें इसके मान को ऊपर को, और नीचे हमारे पास बनता है छियालीस ऋण टी नॉट के रूप में। इस तरह से अगर हमने देखा तो मान यहाँ पर कटे, ये बनता है दो के रूप में तो ये बनता है चार, और ये दो के रूप में बना तो छः, फिर ये दो बनेगा और ये फिर बनेगा तीन, ठीक है। इस तरह से अगर हमने इसके मान को हल करा तो तीन और यहाँ पर बनता है छियालीस ऋण टी नॉट के रूप में, और यहाँ पर मान बनता है दो गुणा छप्पन ऋण टी नॉट के रूप में। अब इस तरह से पूरा अगर हमने हल करा इसके मान को तो यहाँ पर बन रहा है 138, ठीक है, लेकिन टी तीन टी नॉट के रूप में दो यहाँ पर बनता है तो यहाँ पर बनेगा 112 ऋण दो टी नॉट के रूप में। इस तरह अगर हम हल करें तो टी नॉट का मान हमारे पास कितना बन रहा है, 26 रूप में बन रहा है, ठीक है। तो 26 डिग्री सेल्सियस अगर हम कह दें तो ये हमारे पास होगा मान 26 डिग्री सेल्सियस पर। टी नॉट का मान तो हमें मिल गया, अब हमें निकालना होगा के का मान। तो अगर हल करना चाहें तो ये समीकरण दो से हम इसके मान को रख देते हैं, बारह बटे दस यहाँ पर होगा, यहाँ पर होगा के का मान, और टी का मान यहाँ पर था 26 और यहाँ पर छप्पन था और यहाँ पर बनता है 26 के रूप में, ठीक है। अब अभी इसे अगर हमने हल करा तो ये तीस के के रूप में आता है मान, और ये बनता है बारह बटे दस के रूप में, ठीक है। तो के का मान अगर हम देखें तो के का मान कितना आ रहा है हमारे पास, ये आता है हमारे पास बारह बटे दस गुणा तीस के रूप में। अगर हम उसे और अच्छे से सरलतम रूप में लिखना चाहें तो के का मान हमारे लिए कितना बनेगा, के का मान हमारे लिए बनेगा एक बटे पच्चीस के रूप में, ठीक है। तो के का मान भी हमें मिल गया, टी नॉट का मान भी हमें मिला। अब यहाँ पर हम अगर इसे देख रहे हैं कि अगले 10 मिनट में वो कितना ठंडा हो रहा है, कितने तापमान तक ठंडा हो रहा है, ये हमें पता लगाना है। तो फिर से हम यहाँ पर उपयोग करेंगे समीकरण एक का। समीकरण एक में जो तापमान देखेंगे, तापमान कितना था, बयालीस, बयालीस से कितना हो रहा है वो हमें ज्ञात करना है, जबकि लगने वाला समय का मान अभी भी 10 मिनट ही है, ठीक है। अब दूसरे पद में भी देखें तो ये हमारे पास बनता है बयालीस, धन यहाँ पर बनता है टी बटे यहाँ पर हमने लिखा तो दो के रूप में ऋण हमने रखा तो ये कितना बन रहा है, यहाँ पर है तापमान 26 और यहाँ पर k का मान अगर हम रखें तो k का मान यहाँ पर बनता है एक बटे पच्चीस के रूप में। ठीक है, इतने मान हमारे पास मिल गए। अब इसे अगर हल किया जाएगा तो इसे हम क्या लिख पाएंगे, बयालीस ऋण टी बटे दस के रूप में। और इसे क्या लिखा जाएगा आगे, इसे अगर हमने हल करा तो ये बनता है बयालीस धन टी के रूप में, और ऋण अगर हमने करा तो 26 का यहाँ पर बनता है बावन, और हम इसे एक तरह से लिख लिया एक बटे पचास के रूप में। ठीक है, अब अगर इसे हल करें तो यहाँ पर बनता है बयालीस ऋण टी, अगर हमने इधर रखा और पूरा हल नहीं किया है अभी इसे, आगे इसे हल करते हैं, ये बनता है टी ऋण दस के रूप में और बटे यहाँ पर बनेगा पचास। ठीक है, अब यहाँ पर कुछ मान कटेंगे क्या, शून्य शून्य यहाँ पर कट जाएगा, तो पाँच वहाँ अगर अगर वहाँ चला गया तो वहाँ पर मान कितना बनता है, ये बनेगा 210 के रूप में, ऋण पाँच टी हमने करा और टी ऋण दस के रूप में। इस तरह यहाँ पर मान बने तो ये बनता है 220 और यहाँ पर बनता है छः टी के रूप में। तो टी का मान हमारे पास कितना बनेगा, टी का मान यहाँ पर हल करने के बाद हमें मिल रहा है कितना, 220 बटे छः के रूप में, और इसे अगर हमने हल करा तो टी का मान हमारे पास कितना बन रहा है, छत्तीस दशमलव तीन छः डिग्री सेल्सियस के रूप में। तो यही हमसे पूछा गया था कि यहाँ पर अगर हमने उस पदार्थ को या उस धातु के गोले को और गर्म किया 10 मिनट तक, तब उसमें जो तापमान आएगा वो कितना आ जाएगा, मतलब बयालीस डिग्री से अगर उसे हमने 10 मिनट तक ठंडा करा तो उसका मान यहाँ पर बनता है छत्तीस दशमलव तीन छः डिग्री सेल्सियस के रूप में। तो यही हमसे प्रश्न में पूछा गया था। धन्यवाद।
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET, I I T, JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।